चलिए नेक्स्ट बात करेंगे Identities की। ठीक है, Identities related to the regular expression, मतलब कौन सी कौन सी Identities हैं या रूल्स हैं जो अपन रेगुलर एक्सप्रेशन में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो given R P L Q R regular expressions, मैं इनको मान के चलता हूँ कि ये सब क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशंस हैं। The following Identities hold, जब उस टाइम कौन सी कौन सी Identities हैं जो होल्ड करी जाएंगी। पहली है, अगर मेरे पास फाई है, फाई का अगर मैं स्टार निकालता हूँ, ध्यान रखना हमेशा क्या आएगा, एप्सिलॉन। अगर मैं एम्प्टी कोई लैंग्वेज है या एम्प्टी एक्सप्रेशन है मेरे पास, उसका अगर मैं क्लीन क्लोजर निकालना चाह रहा हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, एप्सिलॉन। ठीक है, दूसरी आइडेंटिटी, ये Identities हैं बेसिकली जहाँ पे आप यूज़ करेंगे, रेगुलर एक्सप्रेशंस बनाएंगे या फिर आप जब आर्डेंस थ्योरम वगैरह या कोई भी रिप्लेसमेंट करेंगे तो आप कैसे लिख सकते हैं। जैसे अगर मेरे पास एप्सिलॉन का स्टार लगा है, ठीक है, तो एप्सिलॉन का स्टार मैं समझ जाऊंगा कि एप्सिलॉन का स्टार है, मतलब आइडेंटिटी होती है कि एप्सिलॉन का स्टार जब भी मुझे दिखे मैं क्या लिख सकता हूँ, एप्सिलॉन। ठीक है, तो ऐसे लिख सकते हैं। उसके बाद है मेरे पास जो थर्ड आइडेंटिटी है कि आर डॉट आर स्टार, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ दूसरे फॉर्म में, जब भी मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं इसको इस तरीके से रिफॉर्म कर सकता हूँ, कैसे, आर स्टार डॉट आर, यानी कि आर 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 स्टार का मतलब क्या है कि यहाँ पे दोनों के बीच में ये दो, ये दो रेगुलर एक्सप्रेशंस हैं, इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है, कॉन्कैटिनेशन या प्रोडक्ट हो रहा है। ठीक है, तो आर ध्यान रखना, आर आर स्टार को मैं क्या लिख सकता हूँ, आर स्टार आर। दूसरा है, नेक्स्ट है आर स्टार आर स्टार को मैं क्या लिख सकता हूँ, आर स्टार। ठीक है, तो Identities बेसिकली ये बताती हैं कि रिप्लेसमेंट अगर करना चाह रहे हैं या कहीं पे मुझे ज़रूरत पड़ी तो अगर मेरे पास ओरिजिनल जो चीज़ है उसको मैं किस तरीके से लिख सकता हूँ या लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है जैसे आर स्टार का स्टार, ठीक है, आर स्टार का स्टार, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, आर स्टार। ठीक है, आर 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 स्टार को मैं क्या लिख सकता हूँ, आर स्टार आर। फिर है नेक्स्ट लॉ है मेरे पास, ये आइडेंटिटी है पी क्यू का स्टार डॉट पी। ठीक है, इसको मैं लिख सकता हूँ पी ब्रैकेट में क्यू पी का स्टार। ठीक है, नेक्स्ट जो मेरे पास आइडेंटिटी है वो है ए प्लस बी का स्टार, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, ए स्टार बी स्टार का होल स्टार, या फिर A star plus B star का होल स्टार, या फिर ए प्लस बी का स्टार का होल स्टार, या फिर A star B A star का होल स्टार। ठीक है, तो ये ए प्लस बी के स्टार को मैं किस तरीके से लिख सकता हूँ, इस तरीके से। फिर है नेक्स्ट है मेरे पास, नेक्स्ट है मेरे पास R plus phi, R plus phi को मैं क्या लिख सकता हूँ, फाई प्लस आर या फिर आर। जब भी मैं एम्प्टी मेरे पास एक्सप्रेशन है या एम्प्टी लैंग्वेज है और मैं आर एक्सप्रेशन के साथ जोड़ना चाह रहा हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, आर। इस लॉ को अपन बोलते हैं द आइडेंटिटी फॉर यूनियन, ठीक है, identity for union. Next law है मेरे पास आर डॉट एप्सिलॉन, यानी कि आर डॉट एप्सिलॉन या एप्सिलॉन डॉट आर को मैं क्या लिख सकता हूँ, आर। इसको बोलते हैं द आइडेंटिटी फॉर कॉन्कैटिनेशन, ठीक है। जब भी अपन को दिखेगा, जब मैं आइडेंस थ्योरम यूज़ करूँगा या करता हूँ तो मुझे इस तरीके का रिप्लेसमेंट करना पड़ता है, ठीक है। या डेरिवेशन ट्री आगे वाली यूनिट में पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी अपन को दिखेगा इस तरीके से आर डॉट एप्सिलॉन को मैं एप्सिलॉन डॉट आर या आर लिख सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद है phi dot L is equal to L dot phi can be written as phi, यानी कि अगर किसी भी लैंग्वेज के साथ किसी भी एक्सप्रेशन के साथ अगर मैं फाई या एम्प्टी एक्सप्रेशन का मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ, कॉन्कैटिनेशन कर रहा हूँ या प्रोडक्ट कर रहा हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, फाई एम्प्टी, ठीक है। इसको बोलते हैं इनहेलिलेटर फॉर कॉन्कैटिनेशन, ठीक है, एनिहिलेटर फॉर कॉन्कैटिनेशन। नेक्स्ट है अगर मेरे पास है आर प्लस आर, ठीक है, एक रेगुलर एक्सप्रेशन है आर, दूसरी एक और आर, मैं उसको लिख सकता हूँ आर। इस लॉ को बोलते हैं आइडोम, आइडोम्पोटेंट लॉ, आइडोम्पोटेंट लॉ, ठीक है। नेक्स्ट लॉ है मेरे पास एल ब्रैकेट में एम प्लस एन, इसको मैं लिख सकता हूँ L M plus L N, ठीक है। ये सारे के सारे लॉ प्रूफ किए गए हैं, प्रूफ होके लिखे हैं, ऐसा नहीं कि मन में आया कुछ भी लिख दिया, ठीक है। इसको अपन बोलते हैं left distributive law, left distributive law. Next law है मेरे पास एम प्लस एन, फिर है डॉट एल, यानी कि इसको कैसे लिख सकता हूँ, M L plus N L, इसको बोलते हैं right distributive law. Next law है अपन के पास epsilon plus R R star, इसको लिख सकते हैं star epsilon plus R star R, यानी कि आर स्टार, ठीक है। तो ये Identities थी जो अपन ने देखी आज, इनको आप यूज़ करेंगे, ठीक है। Thank you.